चलिए अब प्रश्णों पर चलते हैं, जहाँ पर दिया गया है कि छै लड़कों एवं चार लड़कियों को कितने प्रकार से एक पंक्ती में खड़ा किया जा सकता है, जब कि कोई भी दो लड़कियां एक दूसरे के पास पास ना हो तो छै लड़कियों को एक पंक्ती में एक एक इस्थान को छोड़कर खड़ा करने पर एक इस्थान पंक्ती के आरंभ में, पांच इस्थान बीच में तथा एक इस्थान पंक्ती के अंति में मिलता है, अर्थात पुल साथ इस्थान मिलते हैं इन इस्थानों पर चार लड़कियों को खड़ा करने पर कोई दो लड़कियां पास-पास नहीं होंगी तो इसमें हम आगे लिखेंगे कि अतह पंक्ती में खड़ा करने की अभिष्ट विधिया बराबर 7C4 पूरक संचे का उप्योग करके आप लिख सकते हैं 7C7-4 equal to 7C3 और 7C3 को आप लिख सकते हैं 7 into 6 into 5 upon 1 into 2 into 3 तो 3 into 2 करेंगे तो यह आप मिल जाएगा 6 और 6 यह cancel हो जाएगा 7 और 5 को गुणा करेंगे आपको मिल जाएगा 35 और यही इस प्रशन का उत्तर है अगला प्रशन दिया गया है 6 व्यंजनों और 4 स्वरों से कितने सब्द बनाए जा सकते हैं जिसमें 4 व्यंजन और 2 स्वर हो तो 6 व्यंजनों में से 4 व्यंजन को 6 C4 प्रकार से चुना जा सकता है और 4 स्वरों में से 2 स्वर 4 C2 प्रकार से चुने जा सकते हैं पहले समूह में से कोई भी दूसरे समूह में से किसी के साथ लिखा जा सकता है इस प्रकार उन समुहों की संख्या जिनमें से प्रत्येक में चार वेंजन और दोस्वर हैं ये होगा 6C4 इंटू 4C2 किन्तु प्रत्येक समुह में 6 अक्षरों को आपस में 6 फैक्टोरियल तरीके से रखा जा सकता है तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि अतह कुल सब्दों की संख्या ये है आपका 6C4 और 4C2 इन दोनों का गुणा और साथ में 6 फैक्टोरियल का गुणा पूरक संखे को उप्योग करके 6C4 को हम 6C2 लिख सकते हैं क्योंकि 6-4 करेंगे तो आपका में जाएगा 2 और ये है आपका 4C2 और ये 6 का फैक्टोरियल तो आगे से रहल करते हैं 6C2 तो ये 6 इंटू 5 अपान 1 इंटू 2 और 4C2 का मतलब है 4 इंटू 3 अपान 1 इंटू 2 और 6 का फैक्टोरियल का मतलब है 6 इंटू 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 1 तो इसे आप सॉल करेंगे तो मिल दाएगा आपको 2 इंटू 5 करेंगे मिल दाएगा आपको 15 और 3 और 2 का गुणा करेंगे मिल दाएगा आपको 6 और इसको पूरा गुणा करेंगे तो मिल दाएगा आपको 720 और इस प्रकार इसको पूरा सरल करेंगे तो आपको मिल दाएगा 64,800 और यही वह अभिष्ट उत्तर है जो हमें ग्याद करना था अगला प्रश्ण है Examination E-X-A-M-I-N-A-T-I-O-N सब्द के अक्षरों में से एक बार में चार अक्षर लेकर कितने संचय और कितने क्रमचय बन सकते हैं यह हमें ग्याद करना है तो पहली बात ही है कि क्रमचय में कौन-कौन से अक्षरों की पुन्रा वृत्ती हुई है यह हमें पहले देखना होगा तो इससे हम लिखेंगे कि Examination E-X-A-M-I-N-A-T-I-O-N में 11 अक्षर है देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस और यह 11 इसमें ए जो है यह दो बार आया है यह पहला और यह दूसरा इसी प्रकार I यह भी दो इस्थान पर आया है एक यहाँ पर और दूसरा यहाँ पर N इसकी पुन्रावरित्ती भी दो बार हुई है एक यहाँ पर और दूसरी यहाँ पर इसके बाद में E एक बार आया हुए X यह भी एक बार आया हुए M यह भी एक बार आया हुए और फिर यह T और यह O इस प्रकार इसकी पुन्रावरित्ती हुई है अब हमें चार अक्षरों का चुनाओं करना है चार अक्षरों का चुनाओं लिखेंगे कि निम्ना प्रकार से हो सकता है तो इसमें पहला प्रकार है कि दो समान होगा और फिर दो भी समान होंगे तो इस पहली स्थिती में दो समान अक्षर के तीन जोड़े हमारे पास दिख रहे हैं एक तो यह A, दूसरा I और तीसरा N तो इसे हम लिखेंगे कि यहाँ पर दो समान अक्षरों के तीन जोड़े हैं इसलिए दो जोड़े के संचाईयों की संख्या तो तीन में दो का चायन करना है तो यह हो जाएगा 3C2 पूरक संचे को उप्योग करके हम इसे लिख सकते हैं 3C1 और सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा 3 upon 1 equal to 3 तथा अब हम करमचै गयाद करेंगे तथा इन चार अक्षरों से करमचैयों की संख्या तो आपको 4 अक्षर लेने हैं तो यह 4 का फेक्टोरियल हो जाएगा और 2-2 की पुन्रा वृत्ती करनी है तो 4 का फेक्टोरियल बटे 2 का फेक्टोरिल दो का फेक्टोरियल गुना चार का फेक्टोरियल मतलब चार गुनित तीन गुनित और ये दो का फेक्टोरियल हम लिख सकते हैं और ये दो फेक्टोरियल और एक दो का हम विस्तार कर देते हैं तो ये दो का फेक्टोरियल ये दो का फेक्टोरियल कैंसल हो जाएगा दो दुन 3 और 6 का गुणा कर देंगे इस प्रकार आपको मिल जाएगा 18 तो यह पहली स्थिति जब 2 समान और दूसरा भी 2 समान अक्षर है आगे हम 2 समान और 2 असमान को लेकर के सरल करेंगे इसमें 2 समान और 2 असमान अक्षरों का चयन किया जाए तो यहाँ पर तीन जोड़ों में एक जोड़ा अर्थात एक दो तीन जोड़ा है उसमें से एक कच में चैन करना है और सेस साथ असमान अक्षरों में दो का चुनाओं करना है यहाँ संचयों की संख्या तो 3C1 क्योंकि तीन में एक का चुनाओं करना है और साथ में दो का चुनाओं करना है तो यह 7C2 सॉल करेंगे तो मिल जाएगा 3 बटे 1 और 7C2 तो 7 गुनित 6 बटे 1 गुनित 2 तो इसको हल करेंगे तो 3 दो नी 6 तो 3 तीन 9 और 7 नौ सत्य तिरसट यह संचयों की संख्या है अब हम करमचयों की संख्या देखते हैं पहला 4 और इसमें से जो 2 है उसकी पुन्रा वृत्ती हुई है तो यह हो जाэगा 4 गुनित 3 गुना 2 का फैक्तोरियल और बटे 2 का फैक्तोरियल दोनों कैंसल हो जाएगा 4 और तीन का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा 12 तो इस प्रकार इस अवस्था या इस स्थिती में क्रमचायों की संख्या दोनों का हम गुणा कर देंगे 63 और 12 का गुणा कीजिए यह आपको मिल दाएगा 756 यह दूसरी स्थिती है इसके बाद हम तीसरी स्थिती देखेंगे और तीनों स्थितियों में अलग-अलग क्रमचायों और संख्यायों का योग निकालेंगे वो हमें आगे अभिष्ट उत्तर मिलेगा इसमें तीसरी स्थिती जो है यह चार आसमान अक्षरों को लेकर के हम बनाएंगे तो यहां आठ भिन्न भिन्न अक्षर है और इन आठ में चार अक्षरों को चुनने के प्रकार या फिर चुनने की विधियां आठ में आप चार का चैन कर रहे हैं तो यह जागा 8C4, सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा 8 गुनित, 7 गुनित, 6 गुनित, 5 बटे, 1 गुनित, 2 गुनित, 3 गुनित, 4 सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा 70 अब इन चार अक्षरों से के क्रमचयों की संख्या इसके क्रमचय की संख्या निकालेंगे तो यह चार अक्षर है और चार का फेक्टोरियल सरल करेंगे तो मिल जाएगा 24 तो इस अवस्था या फिर इस इस्थिती में क्रमचयों की संख्या दोनों का गुणा कर देंगे 70 गुनित 24 करेंगे मिल जाएगा आपको 1680 तो इस प्रकार पहला संचयों की संख्या संचयों की संख्या जो तीनों अलग अलग स्थीतियों में संचय प्राप्त हुआ था उन सब का योग पहले में तीन दूसरे में 63 और चौथे में यह सत्तर प्राप्त हुआ है इन सब का योग करेंगे तो मिल जाएगा 1680 इन सब को जोड़ देंगे तो 2454 आपको प्राप्त होगा अगले प्रिश्ट में दिया गया है कि साथ व्यंजनों और पांच स्वरों से कितने सब्द निर्मित किये जा सकते हैं जबकी प्रत्येक सब्द में 4 व्यंजन और 3 स्वर सामिल हो तो पहले हम 7 में 4 का चैन करेंगे और 5 स्वर में 3 का चैन करेंगे लेकिन कुल मिला करके 7 अक्षर हैं उनको भी 7 टरीके से लिखा जा सकता है इस तरीके से दोनों का जो दोनों से जो उत्तर आ रहे हैं उनका गुननफल निकालेंगे तो हमें अभिष्ट उत्तर मिल जाएगा चलिए सरल करते हैं साथ व्यंजनों में चार व्यंजन चुनने के प्रकार तो यह आपको मिल जाएगा 7C4 और पूरक संचे का उप्योग करके सरल करेंगे तो 7C3 7-4 करेंगे तो आपको मिल जाएगा 3 और इसी तरीके से पांच स्वरों में तीन स्वर चुनने के प्रकार तो यह आपको मिल जाएगा 5C3 5C3 को पूरक संचे का उप्योग करके 5C5-3 is equal to 2 ऐसा भी लिख सकते हैं तो उन समूहों की संख्या जिसमें प्रत्येक में चार व्यंजन तथा तीन स्वर हैं यह निकालने के लिए हम दोनों का गुर्णा कर देंगे तो 7C3 into 5C2 तो 7 into 7 into 6 into 5 और यह 3 है तो 1 into 2 into 3 और 5C2 को 5 into 4 upon 1 into 2 solve करने पर आपको मिल जाएगा 350 लेकिन अब प्रत्येक समूह के साथ अक्षरों को साथ फैक्टोरियल तरीके से तरीके से रखा जा सकता है अतह अभीष्ट सब्दों की संख्या दोनों का हम गुणा कर देंगे अर्थात 350 और 7 के फैक्टोरियल का गुणा करेंगे तो 350 गुणा 7 का फैक्टोरियल मतलब 7 गुनित 6 गुनित 5 गुना 4 गुना 3 गुना 2 गुना 1 सौल करने पर ये 350 और ये आएगा 5040 इन दोनों को गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा 17,64,000 और ये अभिष्ट उत्तर है जो हमें ग्याद करना था समूहों में विभाजन दी हुई P प्लस Q वस्तुओं को दो समूह में जिन में क्रमसः P और Q वस्तुओं को विभाजित करने के ढंग P प्लस Q वस्तुओं में से P वस्तुओं का एक समूह बना लेने पर Q वस्तुओं स्वता ही बची रहती है अता P प्लस Q वस्तुओं को P और Q के दो समूहों में विभाजित करने के वही तरीके होंगे जो P प्लस Q वस्तुओं में से P वस्तुओं के संचायों की संख्या होगी अता अभिष्ट संख्या बराबर P प्लस Q C P equal to P प्लस Q का फेक्टोरियल upon P का फेक्टोरियल Q का फेक्टोरियल अब इस पर हम एक उपप्रमेय बना सकते हैं यदि P equal to Q हो तो विभाजन की जो संख्या होगी वह होगा 2 into P का फेक्टोरियल upon P फेक्टोरियल का स्क्टोरियल परन्तु ऐसा करने से प्रत्येक समुह दो बार आता है अता अभिष्ट संख्या होगी 2 into P का फेक्टोरियल upon 2 फेक्टोरियल into p factorial का square यदि वस्तुओं को बराबर बराबर बाटा जाए तो अभिष्ट संक्या होगी 2 into p का factorial upon p factorial का square तीसरा उप्रमे p plus q plus r वस्तुओं को p q और r के समूह में विभाजित करने के p q plus r पूरे का factorial upon p factorial q factorial r factorial तरीके होगी और चौथा उप्रमे यदि p equal to q equal to r हो तो विभाजन के तरीके 3 into p factorial upon 3 factorial into p factorial का cube चलिए अब इससे सम्मादित कुछ प्रशन देखते हैं जिसमें पहला प्रशन दिया गया है कि कितने प्रकार से 17 पुरशकार दो बालकों में बाटे जाएं कि एक को साथ वा दूसरे को दस पुरशकार मिले तो 17 जो पुरशकार है उस 7 पुरशकार देने के प्रकार निकालेंगे और 10 पुरशकार देने के प्रकार निकालेंगे और फिर दोनों का गुणा कर देंगे तो हमें अभिष्ठ हल प्राप्त होगा तो इसे हम लिखेंगे कि 17 पुरशकारों में एक को साथ पुरशकार देने के प्रकार तियो जाएगा सत्रा सी साथ अब सेश जो बच गया है कितना बच गया दस तो सेश दस पुरशकारों में दूसरे को दस पुरशकार देने के प्रकार तो दस में से दस का चयान कर रहे हैं तो ये टैन सी टैन हो जाएगा तो इस प्रकार जो अभिष्ट प्रकार है यह निकालने के लिए हम दोनों का गुणा कर देंगे उत्तर है जो हमें ग्याद करना था अगले प्रश्ण में दिया गया है नौ पुरस्कार को दो विद्यारतियों में कितने प्रकार से बांटे जाएं कि एक को चार एवं दूसरे को पांच पुरस्कार मिले तो पहले तो ये कि नौ में चार को बांटने के प्रकार निकालेंगे और सेस पांच में पांच को बांटने के प्रकार निकालेंगे और दोनों का गुणा कर देंगे पूरु प्रश्न की भाती तो हमें वह उत्तर मिल जाएगा तो चलिए तो इसे हम लिखेंगे कि नौ पूरशकारों में से एक विद्यार्थी को चार पूरशकार देने के प्रकार तो नौ में चार का चैन करना है तो यह 9C4 हो जाएगा इसके बाद अब 6 से इस 5 पुरशकारों में 5 पुरशकार देने के प्रकार तो यह हो जाएगा 5C5 और अभिष्ट प्रकार निकालना है जो पूछा गया है तो इन दोनों का हम गुणा कर देंगे यह 9C4 इंटू 5C5 9C4 यह फैक्टोरियल 9 अपन फैक्टोरियल 4 और 9 माइनस 4 का फैक्टोरियल इंटू 1 एन सी एन 1 होता है तो आगे सॉल्व करेंगे तो मिल दाएगा 9 का फैक्टोरियल और यह 4 का फैक्टोरियल और यह 5 का फैक्टोरियल और यही वह अभिष्ट उत्तर है जो हमें ग्यात करना था तो इसमें अगला प्रश्ण है कि तास के बावन पत्तों में से चार-चार की गड़ी कितने प्रकार से बनाई जा सकती है तो आपको यह पता होना चाहिए कि बावन पत्तों में तो इसमें यह कहा गया है कि बावन पत्तों में चार-चार की गड़ी बनानी है तो बावन को जब चार से भाग देंगे तो आएगा तेरा इसका मतलब यह है कि हर एक गड़ी में 13 तेरा पत्ते होंगे गड्डियों में रखने पर पत्तो के करम का हमें ध्यान नहीं देना है और फिर हमें उसकी संख्या ग्याद करनी है तो इसका हल हम लिखेंगे कि प्रत्य एक गड्डी में 13 तेरा पत्ते होंगे और इस पर पत्तों के करम का ध्यान नहीं देना है करम का कोई महत्तो नहीं है तो अभिष्ट संख्या पहली बात ही है कि 52 पत्ते हैं और इसमें 13 तेरा पत्तों की गड्डियां बनानी है और उसमें से 4 गड्डियां बनेंगी तो इस प्रकार जो अभिष्ट संख्या होगी ये 52 का फैक्टोरियल ये बटे 4 का फैक्टोरियल और 13 का फैक्टोरियल का घात 4 और यही इस प्रश्न के लिए अभिष्ट उत्तर है, अगला प्रशन है कि तास के बावन पत्ते चार खिलाडियों में बराबर कितने प्रकार से बाटे जा सकते हैं, तो बावन पत्तों को चार खिलाडियों में बाटेंगे, तो इसका मदलब है कि हर एक खिलाडी को तेरा-तेरा पत्ते मिलेंगे, इसकी काल सकते हैं तो इसका भी हल पूरो प्रश्म की बात ही लिखेंगे कि बावन पत्तों को चार खिलाडियों में बांटने पर प्रत्येक को तेरा तेरा पत्ते मिलेंगे इसलिए अभीष्ट संख्या पहली बात है कि बावन पत्ते हैं तेरा पत्ते एक प्रकार के तेरा पत्ते एक प्रकार के फिर तेरा पत्ते एक प्रकार के और फिर तेरा पत्ते एक प्रकार के तो इससे हम लिख सकते हैं कि बावन का फैक्टोरियल बटे तेरा का फेक्टोरिल और उसका घात चार और यही वह अभिष्ट उत्तर है जो हमें ग्याद करना था अगला प्रश्ण दिया गया है कि किसी नाव पर आठ नाविक हैं जिन में से तीन केवल एक और तथा दो केवल दूसरी और नाव खे सकते हैं बताईए कि नाविक कितने प्रकार से नाव खे सकते हैं तो चलिए मान लेते हैं कि यह नाव बना हुआ है और इसमें दो भागें एक लेफ्ट और दूसरा राइट या तो एक और और दूसरा दूसरी और जो इसमें 3 जो हैं वो केवल एक और नौ खे सकते हैं और 2 जो है यह केवल एक और नौ खे सकते हैं इसका मतलब यह कि side A पर ये 3 वेक्थी fix हैं और side B पर ये 2 वेक्थी fix हैं और kul मिला करके 8 नाविक हैं तो इसका मतलब यह है कि balance बनाने के लिए लेप्ट साइड में आपको चार व्यक्ति की जरुरत पड़ेगी और राइट साइड में आपको चार व्यक्ति की जरुरत पड़ेगी यहाँ पर एक व्यक्ति की कमी है और यहाँ पर दो व्यक्ति की कमी है यहाँ पर यह एक और यहाँ पर दो ताकि वह बैलेंस बन सके से चार एक ओर तथा चार दूसरी ओर होने चाहिए तब ही यह बैलेंस बना रहेगा अब प्रश्ण में यह कहा गया है कि तीन व्यक्ति या तीन नाविक केवल एक ओर तथा दो नाविक केवल दूसरी ओर नाव खेश सकते हैं वो लोग अपना इस्थान परिवर्टन नहीं करेंगे तो अब तीन और दो पांच अब बच गया तीन व्यक्ति तो तीन में से एक तरफ हमको एक का चायन करना है और एक तरफ दो का चायन करना है तो उसको हम लिखेंगे कि एक ओर के तीन नाविकों में से एक नाविक चुनने के प्रकार तो इसको आप लिखेंगे 3C1 इक्वल टू 3 अब दूसरी और दो नाविक होंगे चोकि 3 में एक का चैनिस तरफ कर दिया गया है तो अब सेश दो जो होंगे वो दूसरी तरफ होंगे अब प्रत्येग चार नाविक चार फैक्टोरियल प्रकार से व्यवस्थित हो सकता है यहां पर चार इस्थान है तो यह यहां पर इस तरीके से चार फैक्टोरियल तरीके से यह लोग अपने इस्थान को बदल सकते हैं अतह नाव खेने के अभिष्ट प्रकार तो पहला तो तीन यह हो गया फिर चार का फैक्टोरियल और फिर चार का फैक्टोरियल इसको सरल करेंगे तो मिल जाएगा तीन गुना चोविस गुना चोविस और सरल करने पर आपको मिल जाएगा सतरा सो अठाइस और यही इस प्रशन का अभिष्ट उत्तर है जो हमें ग्यात करना था अगला प्रशन है कि एक परिक्षार्थी को दस में से छै प्रशन हल करने हैं कुल प्रशन पाँच-पाँच के दो भागों में विभक्त है और परिक्षार्थी को किसी एक भाग से चार प्रशनों से अधिक प्रशन हल करने की अनुमति नहीं है वह कितने ढंग से छै प्रश नर्ज है और दूश्रें और योग निकालेंगे तो तब हम इस प्रशन का उत्तर मिल जाएगा कि कि परिक्षार्थी निम्न प्रकार से प्रश्णों का चैन कर सकता है पहले सिति एक भाग से दो और भाग दो से चार प्रश्णों कि यह कहा गया है कि एक भाग में चार से अधिक प्रकार से वह हल नहीं कर सकता तो इस प्रकार चुनाओं के प्रकार पांच में दो का चैन करना है और पांच में चार का चैन करना है दूसरी सिति की भाग एक से तीन प्रश्ण और भाग दो से तीन प्रश्ण तो इसलिए इसके जो चुनाओं के प्रकार होंगे यह हो जाएगा 5C3 इंटू 5C3 पांच में तीन और पांच में तीन के चैन के प्रकार अब तीसरी सिति की भाग एक से चार प्रश्ण और भाग दो से दो प्रश्ण तो इसलिए इसके चुनाओं के प्रकार बराबर 5C4 और 5C2 तो आगे हम लिखेंगे कि अतः अभिष्ट विधिया अतः प्रश्णों को हल करने की विधिया इसमें हम सब का योग कर देंगे 5C2 इंटू 5C4 प्लस 5C3 इंटू 5C3 प्लस 5C4 इंटू 5C2 आगे 5C2 और यह 5C4 को पूरक संचे को उप्योग करके 5C1 लिखा जा सकता है और यह 5C3 को 5C2 और इस 5C3 को भी 5C2 लिखा जा सकता है 5C4 इसको 5C1 लिख सकते हैं और 5C2 को 5C2 ही रहने देते हैं सराल करेंगे 5C2 का मतलब है 5 इंटू 4 अपान 1 इंटू 2 इंटू 5C1 अर्थाथ 5 इंटू 1 5 अपान 1 5C2 तो 5 इंटू 4 अपान 1 इंटू 2 5C2 तो 5 इंटू 4 इंटू 1 अपान 1 इंटू 2 इसी तरीके से 5C1 मतलब 5 अपान 1 और 5C2 का मतलब है 5 इंटू 4 अपान 1 इंटू 2 सरल करेंगे तो आपको मिल दाएगा पचास इसको सरल करेंगे तो मिल दाएगा सो और इस अंतिम पत को सरल करेंगे मिल दाएगा पचास तो कुल मिला करके आ रहा है दो सो विधियां और यही इस प्रश्न का अभिष्ट उत्तर है जो हमें ग्यात करना था